हेलो फ्रेंड्स क्या आपका पानी पीने लायक है आएए आपके पीने के पानी को पीने लायक बनाते हैं जिहां आप सहीं सुन रहे हो देखें दोस्तों में बहुत समय पहले ये बात सुनिये हुई कई अगर पानी को अगर गर्ण किया जाए घरम पानी पिया जाय तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है हमरे digestion सब्सक्राइब हे अपने लेंगवेच के अंदर आपको बताओ कि पान प्तल्ण सब्सक्राइब गर्ट Harsh ज्या, आप सही सुन्वेख हो, क्यूंकि एक जो cells होता है, cells के अंदर आपका पानी अगर micro cluster हो, अगर alkaline हो, तो cell का जोcode consume एको podrium होता है, वो open होता है लेकिन अगर सेल्स का जो एको पिरियम उपन नहीं होगा तो हमें पूर्ती मात्रा के अंदर उसका बेनेफिट नहीं मिले तो आज हम देखते हैं कि हम जो आरो का पानी पीते हैं या ड्रिंकिंग वाटर नॉर्मल हम पानी पीते हैं उसके अंदर माइक्रो क्लश्टर वाला पानी है या नहीं क्या सही में वह पानी हमें बेनिफिट करता है या नहीं देखिए दो ग्लास के अंदर मेरे पैकेट ड्रिंकिंग वाटर निकाला हुआ है अब इस ग्लास के अंदर में तो अब यह पैकेट ड्रिंकिंग वाटर है और यह का सीएंडी ड्रॉप वाला पानी बन चुका है मतले माइक्रो क्रॉष्टर वाटर बन चुका है कैसे हम चेक करेंगे जैसे मैं यह दोनों के अंदर कुछ चीरू है वह डाल रहा हूँ यह जब आप मैक्रो क्लष्टर वारा जो वाटर होता है तो वह क्या करता है जो भी हम खाना कहते हैं उसकें अंदर तक जाता है और उसके जो पोषक दर्भी होता है उसको खीच के बाहर निकलता है कि दीर दीर आप देखते हैं जाओगे थोड़ा से इसको यहां पर यहां भी देता हूं तो आपको दिखेगा एडिया आपको क्लीरली डिप्रांस दीख रहा है कि जो जीरू था उपर उसके अंदर जो पानी के मॉलेकुल्स गए जो माइक्रोक्रॉच्टर था और उन में से जो सारे अच्छे पोशक द्रवे थे उसको थीच के बहार निदा रहा है तो क्या वो हमारी बॉडी को मिलते अगर हम नॉर्मल सा पानी पीएगे विदाउट माइक्रोक्लस्टर वाला राइक आरो वाला या पैकेंट रिंक वाटर वो पीएगे था हमको हमारी बॉडी के इतने बेनेफिट्स ने मिलेगे लिकिन अगर आप टीमेक्स-CMD ड्रॉप पाला पानी पीते हो तो जो भी आप खाना खाते हो जो भी आप दवाई लेते हुए जो भी आप फ्रूट खाते हो उसके सारे अच्छे बेनेफिट्स आपकी बडी को मिलेगे आप हल्दी रहोगे आपका परिवार हल्दी रहेगा तो आज से टीमेक्स-CMD ड्रॉप को कि बीसो मेंस